साहस, सरोकार।
नमस्कार, आप देख रहे हैं prime TV और मैं हूं आपके साथ नंदिनी यादव। लखनऊ में समाजवादी पार्टी से रामपुर जिले के स्वार क्षेत्र से निर्वाचित अब्दुल्ला आजम खां को विधानसभा सदस्यता से अयोग्य ठहरा दिया गया, जिसके बाद उसका नाम रामपुर विधानसभा क्षेत्र की मतदाता सूची से काट दिया गया है। इसी कड़ी में हमारी संवाददाता सुहानी सिंह आज लखनऊ के नेताओं से जाना आखिर इस मुद्दे पर उनकी क्या प्रतिक्रिया है।
समाजवादी पार्टी के वरिष्ठ नेता आजम खान और उनके बेटे अब्दुल्ला आजम खान की विधायकी रद्द होने के साथ साथ उनको अब रामपुर विधानसभा क्षेत्र के वोटर लिस्ट से उनका नाम हटा दिया गया है। तो आइए जानते हैं यहाँ के जो नेता हैं उनका इस मुद्दे पे अपनी क्या प्रतिक्रिया दे रहे हैं और उनका क्या कहना है। समाजवादी पार्टी के वरिष्ठ नेता आजम खान और उनके बेटा अब्दुल्ला आजम खान दोनों के विधायकी रद्द होने के साथ साथ रामपुर की विधानसभा क्षेत्र में अब वोट देने का अधिकार भी उनसे छीन लिया गया है और पूरे उत्तर प्रदेश में इसकी चर्चा हो रही है। तो आइए जानते हैं सपा के नेता से कि आखिर उनका इस मुद्दे पे इस चर्चा क्या कहना चाह रहे हैं और उनका क्या कहना है। सर, जैसे कहा जा रहा है पूरे उत्तर प्रदेश में चर्चा बना हुआ है कि अब अब्दुल्ला आजम खान के और उनके जो बाप हैं आजम खान, उनका दोनों लोग का वोट देने के साथ साथ उनकी विधायकी भी छीन गई है, तो इस पर आप क्या कहना चाहेंगे?
ये तो कोर्ट से बेटा आप जानकारी करिए कि ये किस धारा में कैसे क्या ख़त्म किया गया है।
जी जी सर, ये
हाँ, और उनका जो आप पूछ रहे हैं कि मतलब उनकी राजनीति, तो उनकी राजनीति इस तरीके कोई उनका इतिहास खत्म नहीं हो पाएगा।
जी
वह अपने में बहुत, उनका व्यक्तित्व बहुत ऊंचा था
जी,
और ये सब जो है कहीं उनका कुछ ख़त्म तो नहीं होने वाला है।
लेकिन सर उनकी वोट देने का अब जो अधिकार है वो भी छिन गया है और विधायकी भी रद्द हो गई है।
अब तो ये हम उसमें नहीं जान पाए हैं कि किस धारा के तहत ख़त्म किया गया है।
और जी जी
हाँ, ये हमको जानकारी नहीं किस धारा के तहत ख़त्म किया गया। अगर इस तरीके की कोई धारा की बात होगी तो हो सकता है उसके अंतर्गत ख़त्म किया गया हो, या संविधान में इस तरीके हो या कोई बात हो तो ख़त्म हम उसको देखे नहीं, जानते नहीं, हम उस पर कभी अध्ययन नहीं किए हैं। फिर आगे आप मौका हमको देंगे तो हम उसको एक बार ज़रूर देख करके तो आपको बताएंगे, कल बता देंगे। हाँ, उसको हम देखेंगे, भी देख लेंगे तब हम बता पाएंगे।
सर, आप बताना चाहेंगे आज पूरे उत्तर प्रदेश में इसकी चर्चा हो रही है कि जो आजम खान जिनका एक तूती बोला करता था, आज आजम खान की विधायकी के रद्द होने के साथ साथ उनकी वोट देने का अधिकार भी छिन गया है, आखिर क्या कहना चाहेंगे इस पे?
देखिए, आज़ाद भारत में आज़ाद नेता बोल रहा हूँ, पूर्व प्रदेश सचिव समाजवादी पार्टी।
जी
मीडिया के साथी तो कह रहे हैं कि जो तुझे पसंद हो वो बात कहेंगे, और दिन को कहो रात तो रात कहेंगे। आज जनता सवाल नहीं पूछ रही है, सवाल मीडिया के लोग कर रहे हैं और जवाब भी मीडिया के लोग दे रहे हैं। मैं बड़ा दर्द में हूं।
जी
आज आप उठा लीजिएगा, कभी किसी का दौर रहेगा, तो दूसरे का भी दौर आना निश्चित है, क्योंकि समय काल किसी को छोड़ा नहीं है। समय किसी का जो है वो होता नहीं है, समय खुद जो है लोग जो है समय के दास बन जाते हैं। समय आने दीजिए। ये सदस्यता रद्द करके अब्दुल्ला आजम जी का एक मैसेज दे रहे हैं कि जनता अगर किसी को लोकतांत्रिक व्यवस्था से, अगर लोकतंत्र के माध्यम से किसी को विधानसभा में भेज सकती है, तो हम अपने सिस्टम से कोर्ट में बैठाए गए जो हमारे कारिंदे हैं उनके बल पर हम जो है इनकी सदस्यता रद्द कराने का काम करेंगे और जनता में मैसेज देंगे कि जो हम चाहेंगे वही होगा। तो इतना जरूर ले लीजिएगा कि रावण का भी राज रहा है, रावण भी एक लख पूत सवा लख नाती, घरी रावण के दिया न बाती। आज रावण को मानने वाले लोगों के हाल क्या है पता कर लीजिए, लेकिन किसी की युग को कोई अंत नहीं कर पाए।
मतलब कोर्ट में और अपना अधिकार लगा के उनको हटा रहे हैं, तो मतलब आपका साफ तौर पर आप एक निशाना दे रहे हैं कि योगी राज में उनको खत्म किया जा रहा है, यही आपका कहना है?
योगी राज में सदस्यता ही रद्द नहीं की जा रही है।
जी
जो भी कातिल को कातिल बोलेगा उसके घरों पे बुलडोजर भेज दिया जाएगा, उसके घरों को बर्बाद कर दिया जाएगा।
जी
और कोई भी आदमी, वो किसी समाज का आदमी हो, अगर उसने कातिल को कातिल कहा तो पूरा 100% आपसे वादा और ईमानदारी से कह रहा हूं कि इतनी टाइम अगर वो कातिल को कातिल बोल रहा है तो शाम तक उसके घरों को बुलडोजर पहुंच जाएगा और डीएम और कप्तान जो है ये नहीं पूछेंगे कि तुम्हारा घर क्यों गिर रहा है। वो सिर्फ एक तानाशाही व्यवस्था के खिलाफ आप नहीं बोल सकते। ये बताइए, देश लोकतंत्र से चलता है, धर्म से नहीं चलने वाला है।
जी।
और जब जब आप उठा के देख लीजिए फॉरेन कंट्रियों का, जहां जहां धर्म के हिसाब से देश चला रहे हैं लोग, देश बर्बाद हो रहा है।
लेकिन आप
हमारा देश डॉक्टर भीमराव अंबेडकर के बनाए हुए सिद्धांतों पर चलेगा। हम संविधान के मानने वाले लोग हैं, एक बार नहीं 1000 बार संविधान को मानेंगे। हम कर्पूरी ठाकुर को मानने वाले लोग हैं, हम लोग राम मनोहर लोहिया को मानने वाले लोग हैं, हम लोग ज्योतिबा फूले को मानने वाले लोग हैं, हम लोग जो है अशोक सम्राट जी को मानने वाले लोग हैं, हम लोग गरीबों के मानने वाले लोग हैं।
टॉपिक से जी जी जी, लेकिन आप ये बताइए मुद्दे से क्यों आप हट रहे हैं? मैंने आपसे पूछा कि ठीक है, मान लीजिए कि आप कह रहे हैं अधिकार लगा के उनको हटाया जा रहा है, उनकी सदस्यता रद्द की जा रही है, लेकिन इस पे सपा नेता अखिलेश यादव क्यों चुप हैं?
मैं जी जी जी
वो अपने ही नेता के सपोर्ट क्यों नहीं कर रहे हैं?
उनका व्यक्तिगत मामला है, उस पर हम हाँ अपने राष्ट्रीय अध्यक्ष जी के उस पर हम नहीं कुछ बोलेंगे, उनका व्यक्तिगत मामला है, आप उनसे पूछ सकती हैं।
व्यक्ति
लेकिन ये जान लीजिए कि जो है उत्तर प्रदेश के प्रत्येक जो है नागरिक को इस बात की तकलीफ है कि जब बात करते हैं शिक्षा पे, जब बात करते हैं स्वास्थ्य पे, जब बात करते हैं पेट की, तो सीधा उनको जो है धर्म की आड़ में जो है राजनीति करके सिर्फ सत्ता में बैठने का ही लोग काम करते हैं और जनता जो है भूखों मर रही है। आज हाथ गाड़ी खींचने वाला परेशान है, रेहड़ी खुमचे वाले परेशान हैं, दुकानदार बेचारे अपना माल तैयार करके दुकानों में परेशान हैं। उनको अभी इसके पहले भी लोग आते थे लखनऊ आते थे तो चाय नाश्ता करते थे, अपनी फाइल लेकर ऑफिसों में दौड़ते थे। आज ऑफिसों का हाल ये है, ना अधिकारी सही से बैठ रहे हैं, न दुकानदार खुशहाल है। दुकानदार दिन भर में 100-150 का काम करता है और जो है बच्चों को पढ़ाना लिखाना आज की स्थिति में दूभर हो गया है। आज परेशान है लोग। आप संदेश दीजिए,
लेकिन आपको जो मुद्दा मैंने आपसे पूछा उस पर जवाब दीजिए ना।
मैं बता तो रहा हूं, मैं तो बता तो रहा हूं आपसे कि इनके ऊपर कोई क्लेम नहीं कर सकता।
अच्छा।
महाराज जी जिसको चाहेंगे वो रहेगा, जिसको नहीं चाहेंगे नहीं रहेगा। लेकिन इतना जरूर मैं कहूंगा कि जब तक लोकतंत्र जिंदा है, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर के बताए हुए सिद्धांतों पर हम लोग चलने वाले लोग हैं, जब तक संविधान रहेगा ना हमें आपसे कोई जुदा कर सकता है, ना आपसे हमें दूर कोई कर सकता है।
तो जो आरोप लगा, सुनिए एक मिनट, सुनिए मेरी बात, जो आरोप उन पे लगा है अब्दुल्ला आजम खान पे, आजम करके, क्या वो झूठी, मतलब उन पे इल्जाम लगा है?
जी अच्छा, एक चीज बताओ आप, जिसके बाप दादाओं ने मुट्ठी को खोल के दिया हो, आप रामपुर चले जाइएगा, जिनके बाप दादाओं ने हाथ खोल के दिया हो वो कभी बकरी चोरी या मुर्गी चोरी नहीं करेगा, ये बहुत गारंटी से कह रहा हूं।
जी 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 जी। अच्छा,
लेकिन इतना जरूर कहूंगा, जिनके घरों में अमीरी के सजर लगते हैं, जिनके घरों में अमीरी के सजर लगते हैं, उसका हर ऐब जमाने का हुनर लगते हैं। आज आपके अंदर ताकत है, दौड़ा लीजिए कलम को, लेकिन ऐसा मत दौड़ाइए कलम को कि कल हम आए तो उससे डबल ताकत से हम दौड़ाएं, क्योंकि ये जो विरोधाभास की राजनीति जो हो रही है, ऐसा नहीं होना चाहिए। ये लोकतांत्रिक व्यवस्था में ये आईना दिखाने का काम जो है जो कर रहे हैं, ये बहुत ही गलत है।
आपको लेकिन
किसी नेता को आप टारगेट मत करिए। किसी, आप बताइए, कानपुर के अंदर वो बेचारी बच्चे को लेकर बिलख रही है, तड़प रही है कि मुझे मेरे घर को झोपड़ी का मत उजाड़ो, क्योंकि माननीय मुख्यमंत्री जी ने कहा था कि रेहड़ी खुमचे वाले और झोपड़ी वालों का घर नहीं उजाड़ा जाएगा। उन गरीबों का क्या खता थी, खता क्या हमारी बता दीजिएगा, और दिल में जो आए वो सजा दीजिएगा। मेरे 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 सर पे तोहमत लगाने से पहले अपना भी दामन दिखा दीजिएगा, अपना भी दामन दिखा दीजिएगा। वो तड़पती रही, लेखपाल से लगाई एसडीएम तक, जब वो बेटी और मां जल रही थी, कोई भी सरकारी अमला का कोई भी साथी बचाने तक नहीं गया।
मतलब आप ये कह रहे हैं कि योगी सरकार अत्याचार कर रही है?
यही हिंदुस्तान है। अरे सामूहिक अत्याचार आप बताना भी पड़ेगा, लेकिन आप मैं सच बोलूंगा तो आप छापेंगे नहीं, मैं सच बोलूंगा आप सच लिखेंगे नहीं।
नहीं, बिल्कुल, लेकिन मैंने आपसे जो पूछा वो तो
क्यों कि आपको तो ये बताया गया है, मीडिया के साथियों, आपको तो इस बात को बताया गया है कि जो तुझे पसंद हो वो बात कहेंगे, और दिन को कहो रात तो रात कहेंगे। आपको बताया गया है कि आप जाइए और लोगों को जो है जो हमारी बात हो उसको मत बताइएगा। क्यों भाई? जब हम बात करते हैं रोजगार की, आप चुप हो जाते हैं।
मैंने भी आपसे जो पूछा उस पर तो आप नहीं बोले। सुनिए, मैंने भी तो आपसे पूछा ना, मैं तो पूछ रही हूँ कि क्या आजम खान का जो युग था वो अंत होने वाला है?
जी कभी नहीं।
अच्छा,
कल भी आजम खां का अंत नहीं हुआ है, आज भी नहीं हुआ, कल भी नहीं होगा। आजम खां नेता थे कल भी, आज भी और कल भी रहेंगे। लेकिन जरा किसी के साथ अन्याय करो यार, दिल अगर हो तो दिल पे हाथ रख के सोचिएगा, मेरी आप बहन हो, दिल पे हाथ रख के सोचिएगा कि किसी के साथ इतना अन्याय किया जाता है क्या?
तो अन्याय तो देख के किया जा रहा है ना, क्योंकि उन्होंने झूठी सर्टिफिकेट दिया था, उनका भी तो देखिए।
नहीं नहीं, आप एक बात बताइएगा, जो 85-86 मुकदमे कर दिए गए, इस तरह का मुकदमा होना चाहिए? आपके यहाँ जो बहन बेटियों के इज्जत और सम्मान के साथ खिलवाड़ कर रहे हैं, 108 लोगों की लिस्ट है, आपने किसी के खिलाफ कार्रवाई नहीं कर रहे हो। किसानों के सीने पे बुलडोजर चढ़ाने वालों को आप कार्रवाई करने से भाग रहे हो। आप किसान अपने झोपड़ी को बचा रहा है तो उसके घरों में जला रहे हो। सौतेला व्यवहार नहीं चलेगा मैडम, ये लोकतंत्र है, ये डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी के सिद्धांतों पे चलेगा। इसको चलाने के लिए हमारी और आपकी भी जिम्मेदारी है। आप कलम के सिपाही हैं, आप कभी कातिल को मसीहा मत लिखिए। अगर आप कातिल को मसीहा लिखेंगी तो मैं भी इस बात को जरूर कहने के लिए मजबूर हो जाऊंगा कि और पत्रकारों में आप भी आ गई। अगर आप कातिल को कातिल कहेंगी तो मैं जरूर दूसरी बार भी आपसे बात करूंगा, मौका मिलेगा तो। क्यों कि लोकतंत्र है। पहले राजा के पेट से, रानी के पेट से राजा पैदा होता था, अब लोकतंत्र के मत के पेटी से प्रतिनिधि पैदा हो रहा है। अब प्रतिनिधि जनता का सेवक हो रहा है, उसके साथ इतना अन्याय हो रहा है। आप बताइए, प्रतिनिधि अगर सच बोल रहा है तो उसको जो है सदस्यता रद्द करने की आप व्यवस्था बना रहे हैं। किस तरह से उनके जो है परिवार को परेशान किया जा रहा है। लेकिन एक बात जान लीजिएगा कि इतना करीब आए कि हम दूर हो गए, इतना हंसे कि रोने पे मजबूर हो गए, और टूटे हुए मकान पे हमें नाज था बहुत, एक ही प्यार में चकनाचूर हो गए। ऐसा न हो कि एक झटका आए और उस झटके का शिकार हो जाएं। जरूर मैं कहूंगा कि लोकतंत्र है, मुख्यमंत्री जी आप बुलडोजर वहां चलाइए, जो गरीबों के साथ अन्याय कर रहा है, लेकिन गरीब की झोपड़ी को मत उजाड़िए। ये दुकानदार बेचारे जो हजरतगंज में अपनी छोटी छोटी दुकान लगाए हैं, अब बाहर जाके देखिए ठेला लगा रहे थे, ठेला वालों को ये नगर पालिका के निगम के लोगों ने हटा दिया है। बताइए आप कितना अन्याय हो रहा है, आप इसको जरूर दिखाइएगा। मैं आपके चैनल के माध्यम से मैं जनता को संदेश देना चाहता हूं कि जब तक ईमानदार पत्रकार रहेंगे तो पत्रकारिता भी बाकी रहेगी। इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आए आप हमेशा कातिल को कातिल कहिएगा, मैं लास्ट बोल रहा हूं। ईश्वर आपको सेहत दे और कातिल को कातिल। बहुत बहुत धन्यवाद।
आजम खान और उनके बेटे अब्दुल्ला आजम खान दोनों की सदस्यता रद्द होगी, साथ ही उनको वोट देने का भी अधिकार छीन लिया गया है। क्या कहना चाहेंगे इस पे?
अब उन्होंने जब उनकी सत्ता थी तो सत्ता का गलत दुरुपयोग किया उन्होंने।
जी बिल्कुल।
एक जैसा सबको तो समय रहता नहीं है, तो जो सत्ता का दुरुपयोग किया गलत तरीके से वो उजागर हुई और उसको उजागर होने के बाद उनको दंड मिला, जो दंड मिला वो सही मिला।
जी जी। अच्छा, तो क्या आपको इस पे जो सपा नेता अखिलेश यादव हैं वो भी कुछ उनका सहायता नहीं ना उस पर कुछ बोल रहे हैं, तो क्या कहना चाहेंगे? वो भी मान लिए कि हाँ उन्होंने गलत उपयोग किया है अपने सत्ता का।
भाई अब उनके पार्टी के सदस्य हैं, अब हमारे घर में सदस्य को आने, हमारे घर का कोई सदस्य गलती करता है तो हर आदमी नहीं कहता है कि हमारे घर का ही व्यक्ति गड़बड़ है।
जी जी जी
अब उनका विधायक है, उनका वो है, तो वो कैसे बोलेंगे, वो बच रहे हैं।
जी
हालांकि उनको बोलना चाहिए क्या सही क्या गलत है, उनको मीडिया के सामने उनको आना चाहिए।
जी जी जी।
लेकिन वही वाला हाल है, घर का परिवार है तो उनको पीछे मैं क्या टिप्पणी करूं, ये वो अपने मीडिया के सामने से बच रहे हैं।
तो क्या लग रहा है आपको कि आज़म युग का जो आज अब उत्तर प्रदेश में इसका खात्मा होने वाला है?
बिल्कुल खत्म होने वाला है, क्योंकि जब उनकी समय थी तो उन्होंने ये ना समझा कि आज मैं जो कर रहा हूँ कल ये हमारे खिलाफ होगी, ये गलत है।
अच्छा। जी जी जी।
वो ये सोच करके काम कर रहे थे कि हमारे ही युग रहेगी, ठीक है ना।
अच्छा,
लेकिन ये ऐसा नहीं होता है, हमारा है कल किसी और का है। ये ऐसा काम कीजिए रहे या ना रहे, लेकिन हमारा कोई दिक्कत या परेशानी ना हो। ये समझे बूझे नहीं, उनकी जो किए वो सोचे कि हम बहुत अच्छा कर रहे हैं। वो समय अपने आप को अल्लाह मियाँ वो समय समझ रहे थे, ये गलत थी।
लोगों का कहना है कि योगी जी अपने अधिकार लगा के उन पर अत्याचार कर रहे हैं और उनको इस पद से हटा रहे हैं, ये एक तानाशाही है।
नहीं, गलत है।
अच्छा
अगर कोई आदमी चोरी करे उसको दंड मिले और हम कहते ये तानाशाही है, ये तो भाई हमको ना समझ में आया, ये कहाँ का नियम कानून है।
जी।
हमने चोरी किया, हमारे देश में नियम कानून चलता है, उसको तहत तो उसको दंड मिलना चाहिए।
अच्छा।
ये कहने का मतलब है हम चोरी करें और हमको कोई छोड़ दे तो भी तो दिक्कत है। ये तो नहीं, वो जो उनकी जो किए गलती उनको सजा मिली, ये सही है। ये तो कभी नहीं कहा जा सकता है कि बदले की भावना ना।
आजम खान और उनके बेटे अब्दुल्ला आजम खान की सदस्यता रद्द हो गई है, साथ ही उनको वोट देने का भी अधिकार छीन लिया गया है। अब क्या कहना चाहेंगे इस पे?
देखिए, सरकार पूरी तरह से तानाशाही कर रही है और बोलने का मादा इस देश में अब किसी के पास बचा नहीं। केवल आंदोलन और संघर्ष कोई कर रहा है तो कांग्रेस ही कर रही है, चाहे वो महंगाई को लेकर के हो, चाहे वो बेरोजगारी को लेकर के हो, और अन्य मुद्दों में भटकाने का काम किया जा रहा है। यहाँ तक मैं बात कर रहा हूँ, छोटे नेताओं की बात नहीं कर रहा हूँ, मैं बड़े नेताओं की बात कर रहा हूँ, चाहे वो मायावती जी हों, चाहे अखिलेश यादव जी हों, चाहे भारत के, मैं संपूर्ण भारत की बात कर रहा हूँ। आज बीजेपी का विरोध करने की हिम्मत किसी के अंदर बची नहीं है और वजह क्या है कि सरकार पूरी तरह से तानाशाही कर रही है और गुंडाई कर रही है।
आपको क्या लग रहा है कि आजम खान जो अपने विधायकी के लिए, जो पद को लेके जो अलग मतलब वो अपना फायदा उठा रहे थे, उसका कहीं ना कहीं अपना रोब दिखा रहे थे, आखिर क्यों उनकी सदस्यता को रद्द की गई? उनके बेटे को भी सदस्यता को रद्द दी, वोटर लिस्ट भी छीन ली, आखिर क्यों? आपको पता है इसके बारे में?
देखिए, सदस्यता का जहाँ तक सवाल है, सदस्यता जो भारत का संविधान कॉन्स्टिट्यूशन इजाज़त देगा या जो संविधान के तहत होगा उस हिसाब से रद्द होगा। उनके ऊपर एलिगेशन क्या है उसके बारे में मुझे जानकारी नहीं, लेकिन मैं इतना जानता हूं कि जब सपा की सरकार थी, जैसे भाई साहब बोल रहे थे बुलडोजर, बुलडोजर की शुरुआत कहाँ से हुई? बुलडोजर तो पहले सपा सरकार में अखिलेश यादव ने ही चलवाया था और अपने विधायकों पर चलवाया था। रुक जाइए, इशारेबाजी मत करिए, हम किसी पक्ष में नहीं बोल रहे, मैं स्पष्ट बोलूँगा। अखिलेश यादव ने चलवाया, उसके बाद अपने लोगों पर चलवाया। अब बाबा लगा करके वो परंपरा डाली हुई सपा की है, गुंडाई करने की परंपरा बसपा की डाली हुई है। बसपा जब सरकार थी तो किसी को नामांकन करने नहीं जाने देती थी, ठीक है, ब्लॉक प्रमुखी का चुनाव छीन लिया, तो बसपा से शुरू हुई, सपा पे एंड हुआ। अब बीजेपी उसी को पूरी तरह से 100 में 100% तोल पकड़ा रही है। और देश का भला अगर कोई कर सकता है तो कांग्रेस के अलावा कोई नहीं कर सकता है। और सुन लीजिए, आप चुनाव के दौरान बीजेपी सबको हिंदू बना देती है। इस देश में 1585 की बात अब अखिलेश यादव भी कर रहे हैं, लेकिन अभी तक जब स्वामी प्रसाद मौर्य बसपा में थे तब उनको 1585 नजर नहीं आया, भाजपा में थे तब 1585 नजर नहीं आया, तब बेरोजगारी नजर नहीं है, तब रोजगार नजर नहीं आया। जब उन पर खुद से पीछे से लात पड़ी तब वो 1585 की बात करें। कुल मिलाकर के इस देश के हालात, सब नौजवान के हाथ में कटोरा है और देश का कोई भी नेता बोलने की हिम्मत नहीं रख रहा है। केवल राहुल गांधी और केजरीवाल के अलावा और ममता बनर्जी के अलावा तीन ही ऐसे नेता हैं जो खाली देश में बोलने की हिम्मत रखते हैं, बाकी कोई बोलने की हिम्मत नहीं रख रहा है।
अच्छा, ये बताइए, इनका कहना है कि योगी सरकार अपने अधिकार से उनको हटा रहे हैं, और दूसरी तरफ तब उनके जो नेता हैं अखिलेश यादव सपा के, वो क्यों नहीं उनके पक्ष में उठ रहे हैं?
मैं बता रहा हूं ना, सभी को जेल जाने का डर है। भाई आज बताइए, देश में किसानों की जमीनें छीनी जा रही हैं, आपको जानकारी है? 16 पैराग्राफ है, ये बिल नहीं है, ये एक्ट में सरकार परिवर्तित कर रही है। वो 5 लोग अडानी अंबानी के लिए वहां पर देश में केवल किसानों की लड़ाई लड़ी तो वो राकेश टिकैत ने लड़ी और कोई नहीं गया। 15 दिन बाद सभी लोग खीसे निकाल करके वहां पहुंच गए और नौजवानों का रोजगार छिन गया।
तो आपका क्या मानना है कि आजम खान और उनके बेटे जो है वो इस मतलब काबिल है कि उनकी सदस्यता रद्द की जाए?
नहीं भाई आप बताइए, अगर आपने मुझे एक तमाचा मारा है तो अब मुझे मौका मिलेगा तो हम नहीं मारेंगे। आजम खां के ज़माने में कितने मुकदमे लिखे गए। अब चलिए, हमारी तो वहाँ रिश्तेदारी है बरेली में, मैं आपको दिखा दूं चल के, इनकी जब सरकार थी तो प्रधानों के ऊपर बुला बुला के मुकदमे लिखाए गए। बुलडोजर अखिलेश की सरकार ने चलाना शुरू किया, बाबा ने पूरा गरीबों तक की चलवाना शुरू कर दिया। तो इस देश में केवल मुद्दे से भटकाया जा रहा है। देश में 28% जीएसटी लेने के बाद में रोजगार और इम्पोर्ट एक्सपोर्ट खत्म हो गया। खाली अब आजम खां की सदस्यता पर बहस होगी और उस पर बहस होगी कि हिंदू के रामचरितमानस पर चर्चा होगी।
रामचरितमानस।
हमारा रामचरितमानस से पेट भरने वाला नहीं, अब्दुल्ला आजम खां की सदस्यता रहे या ना रहे उससे पेट भरने वाला नहीं है। देश 140 करोड़ की आबादी का देश है, ये देश सबका है। कहने का मतलब यह है कि चर्चा उस पर होनी चाहिए। 28% जीएसटी लेने के बाद नौकरियां खत्म, 28% जीएसटी देश में पहली सरकार ले रही। 68,000 करोड़ रुपए मेहुल चौकसी का माफ हुआ, कोई चर्चा नहीं हुई। 9,000 करोड़ रुपए विजय माल्या लेकर के चले गए, उस पर कोई चर्चा नहीं हुई। किसानों की जमीनें चली गई, वो तो सुप्रीम कोर्ट के होल्ड पर है और <clears throat> वो तो खाली इनकी सरकारों के राज्य सरकारों को कापी भेजना है। सब जमीनें चली गई, बच्चों का रोजगार खत्म हो गया, भविष्य अंधकार में है। आप इकोनॉमी जीडीपी देख लीजिए इस देश की कहाँ चली गई। और मैं इन 15 जो 85 की बात करने वाले, चाहे अखिलेश यादव हो चाहे स्वामी प्रसाद मौर्य हो, मैं उनसे पूछना चाहता हूं कि जब बसपा सरकार थी तब 15-85 आपको नजर नहीं आए, भाजपा में रहे तब 15-85 की बात नहीं किए, लेकिन अब ये ओबीसी और एससी समाज समझ गया है, तुम्हारी बातों में नहीं आने वाला है। और ये अखिलेश यादव सच है कि विकास किया है अखिलेश यादव ने, इसमें कतई शक नहीं है। लेकिन हमें गलानी इस बात की है कि इतनी महंगाई, इतनी बेरोजगारी बढ़ रही है, वो सपा के नेता हो चाहे भाजपा के हो, भाजपा तो सरकारें ही, सेंट्रल में हो चाहे यूपी में हो, कांग्रेस के लोग हों, कोई आंदोलन करने के लिए तैयार क्यों नहीं है? केवल हम विधायक अगर बन गए तो मेरी रोजी रोटी चलेगी ना, और हम समाज का ठीकरा फोड़ने वाले हैं, समाज का नेतृत्व करने वाले हैं, कहते हैं बहुत बड़ा भला कर देंगे, हमारी तनख्वाह मिलेगी, 2 लाख रुपए एमएलए की तनख्वाह होती है, उसके बाद हम समाज का भला क्या करेंगे? विभाग सारे बेच दिया भाजपा के लोगों ने, हम रेवेन्यू कहाँ से इकट्ठा करेंगे? डिपार्टमेंट हम जो तनख्वाह देते हैं वो कहाँ से इकट्ठा करेंगे? रेलवे बेच दिया, एयरपोर्ट बेच दिया, हवाई जहाज बेच दिया, किसानों के LIC बेच दिया, इस देश में बचा क्या है? खाली हमको वो बता दे लोग। हम चर्चा उन पे करना चाहते हैं, इस देश में बेचने के अलावा बचा क्या है। और वो 15 और 85 की बात करने वाले लोगों से पूछता हूं कि जब चुनाव के दौरान तुम हिंदू बन जाते हो, चाहे वो साईं मत का ट्रस्ट हो, चाहे वो वैष्णो देवी का ट्रस्ट हो, चाहे वो राम मंदिर का ट्रस्ट हो, वो उसमें केवल ब्राह्मण ही रखा जाएगा, उसमें कोई ओबीसी एससी समाज का नहीं रखा जाएगा। तो मैं एक सेकंड, वो मैं बिना आरक्षण के, आरक्षण ही तो है। अब वो संविधान पढ़ेंगे, इस देश में 3600 IAS है, जिसमें से 3300 खाली ब्राह्मण है। जो 15-85 की बात करते हैं उन्होंने क्या फोरम बनाया है, क्या ओबीसी एससी समाज के लोगों के लिए बनाया है? तो जूते वहां भी खाते थे और आज भाजपा तो उनको बिल्कुल खत्म करने की स्थिति में है। और भाजपा वो काम करने जा रही है जो 47 के पहले ओबीसी और एससी समाज के लोगों को चारपाई नहीं बैठने दिया जाता था, उस स्थिति में भाजपा की सरकार पहुंचाने जा रही। और चुनाव के दौरान जो हिंदू बन जाते हैं, मैं तो यादव हूँ, मैं अभी तक हिंदू नहीं बन पाया, मैं पुराना धर्म सनातन धर्म का हूँ और सनातन को मानने वाला व्यक्ति हूँ, लेकिन वो जो भाजपा के हिंदू बनते हैं, अब पूरे देश में उन्होंने देशभक्ति दिखा दी। मैं चंद्रशेखर आजाद की धरती से बिलोंग करता हूं, उन्नाव से। हमारे रगों में देशभक्ति है। किसी से पूछ लो राष्ट्रीय गान कितने मिनट का होता है, कितने सेकंड का होता है, अगर बता दे तो मैं उनकी गुलामी करूंगा। अगर 90% रिजेक्ट ना हो जाए और मैं 52 सेकंड का होता, 52 सेकंड पर ही खत्म करूंगा। लेकिन बात यहाँ पर यह नहीं है, देश का सबसे बड़ा अपमान करने वाले भाजपा के लोग हैं और सबसे तिरंगा झंडा जो आज घर घर में लगवाया, तिरंगे के सबसे अपमान करने वाले भाजपा के लोग हैं, आरएसएस के लोग हैं, जिन्होंने अपने मुख्यालय पर देश को आज़ाद हुए 56 साल हो गए तिरंगा नहीं फहराया और आज तिरंगा झंडा फहराने देशभक्ति कर रहे हैं। तो इनका काम है दिमाग को डाइवर्जन कर देना। बेरोजगारी कहाँ है इस पर नहीं है, रोजगार कहाँ है। पूरे देश को लूटा और लुटवाया। जब नोटबंदी हुई तो जब नोटबंदी पूरे देश में 1500 का नोट रन कर रहा था, वो भी आंकड़ा पहुंचा। आरबीआई के पास जितना पैसा, एक सेकंड, जितना पैसा हैंड ओवर था वो भी आंकड़ा उनके पास था। दोनों आंकड़े इसलिए सार्वजनिक नहीं किए गए। जिस व्यक्ति ने इकोनॉमी पढ़ी है उससे पूछ लीजिए, उस नंबर की नोट 4 बार छापी गई, जिससे बीजेपी के 400 कार्यालय बने हैं। लूटा और लुटवाया। मेहुल चौकसी कौन है? कभी चर्चा हुई कोरोना काल में भयंकर महामारी के दौरान पे गौतम अडानी की संपत्ति 8 गुना बढ़ी है, 8 गुना बढ़ी। बोलते इस पे अखिलेश यादव, बोलते स्वामी प्रसाद मौर्य, केवल सरकार बनाने की बात हो रही है, देश में किसी नौजवान के लिए बात नहीं हो रही है।
और आजम खान क्या क्या किए हैं आप उनको नहीं पता है, आप सिर्फ बीजेपी के खिलाफ बोल रहे हैं। मैं आपसे क्वेश्चन क्या की हूँ कि आजम खान की क्यों सदस्यता रद्द हुई? क्या ऐसी कोई है कि ऐसे ही कर देगा? क्योंकि उन पर इल्जाम लगा हुआ है, उनके बेटे झूठे प्रमाण पत्र दिए, उनकी जो अपनी विधायकी के लेके वो गलत इस्तेमाल कर रहे थे, उससे उनका हुआ। तो उस पर कुछ बोलिए, क्या बोलना चाहेंगे उस पर?
झूठा प्रमाण पत्र दिया, उसकी जांच होगी, जांच में अगर सही पाया जाएगा हाँ तो उनकी सदस्यता रद्द होगी।
हुई इसीलिए हुआ। हाँ,
लेकिन वोट देने का अधिकार ये कॉन्स्टिट्यूशन इजाज़त नहीं देता है। हमको बता दें किस अनुच्छेद में लिखा है कि उसमें वोट देने का अधिकार छीना जाए।
अच्छा
अगर किसी अनुच्छेद में कॉन्स्टिट्यूशन, ये देश भारत के संविधान से चलता है, उसके निर्माता डॉक्टर BR Ambedkar हैं, अगर उनको उसमें ये दिया है कि वोट देने का भी अधिकार छीना जाएगा तो हमको बता दीजिए आप भाई। अगर उन्होंने गलत एविडेंस दिया है, प्रमाण पत्र दिया है, तो उस पर उनकी सदस्यता रद्द हो जाएगी, तो फिर होना भी चाहिए।
जी
लेकिन वोट देने का जहां तक बात हो रही है, अधिकार छीना जाए, तो ये देश की सरकार की तानाशाही है, गुंडई है।
जब इनका काम था आजम खां और इनका, तब तक तो रहे वो सपा में, अच्छे थे।
जी जी
अब इस पे बताइए, जेल में बंद थे, कभी मिलने गए थे सपा वो आजम खां से मिलने के लिए?
जी
नहीं गए। जब इनको लगा कि मुझे कुछ नुकसान होगा तभी वो मिलने के लिए गए।
जी।
जब आदमी मुसीबत में पड़ा तब उसके पास तो गए ही नहीं। लेकिन जो हो रहा है, उन्होंने आजम खान ने भी गलत किया था, इसलिए उसका परिणाम उनको मिला है।
अच्छा, कुछ लोगों का कहना है कि मतलब जो उत्तर योगी आदित्यनाथ है अपना तानाशाही दिखा रहे हैं, उनके कोई ऐसा गलती नहीं किए हैं और वो जो उनके साथ हुआ हो रहा है वो बहुत सही हो रहा है।
जी जी, ये कोई तानाशाही नहीं है, उन्होंने जो किया था उसका दंड उनको मिला है। तानाशाही उसको कहते हैं कि बर्बर तरीके से, ये तो कोर्ट से मतलब सब चीज़ें हो रही है। योगी जी का इसमें कौन सा बड़ा वो है, जो गलत है उसको गलत तरीके से जो है वो किया जा रहा है।
तो आपको क्या लग रहा है कि अब आजम का युग जो है वो खत्म हो जाएगा, तो उनके कोई अब अस्तित्व नहीं बचेगा उत्तर प्रदेश में?
अब कोई इस टाइप के लोगों का कोई अस्तित्व रहा ही न रहेगा।
अच्छा,
अब तो एकदम खत्म ही है, जान लीजिए, वहाँ पे उनका कोई मतलब ही नहीं रह गया।
क्या आजम खान का जो युग था उत्तर प्रदेश में, जो उनकी तूती बोला करती थी, क्या वो अब खत्म होगा?
तो अब तो ख़त्म हो ही गया, ख़त्म होगा क्या, अब तो इस समय तो ख़त्म ही है
जी। और उनके वोट देने की भी जो है वो भी खत्म कर दिया गया।
ना। लोकतंत्र में वोट देने का अधिकार जो है तो बरकरार रहना चाहिए। उसके लिए तो वो मानक है, उसमें तो आते नहीं, वो क्या है, वो पागल होना चाहिए, तो वोट देने का अधिकार जो छीना गया है संविधान के विरुद्ध है।
अच्छा, मतलब इस चर्चे पे पूरे उत्तर प्रदेश में चर्चा बना हुआ है, लेकिन इस पे जो है अखिलेश यादव भी कुछ उनके सपोर्ट में नहीं आ रहे हैं, आखिर क्यों ऐसा है?
अब ये उनका अखिलेश जी जाने, उनकी पार्टी का मामला है, उस पर हम कोई टिप्पणी नहीं करेंगे।
अच्छा।
हमें बस एक शिकायत है कि माननीय प्रधानमंत्री जी ने कहा था 2022 में किसानों की आमदनी दोगुनी कर देंगे। आज तक किसानों की ना तो आमदनी दोगुनी हुई है और ना ही किसान दिन में तो सुकून से अपना काम करते हैं, सुकून से नहीं करता, और रात में जो है तो उसको आवारा जानवर इतना परेशान किए हैं कि उसको जो है तो अगर जरा से भी कोई किसान चूक जाता है तो पूरे साल की मेहनत उसकी जो है तो बर्बाद हो जाती है। इस पे जो है तो भारतीय जनता पार्टी मतलब किसानों के साथ जो है तो बहुत गलत कर रही है।
सर, आजम खान उनके बेटे अब्दुल्ला आजम खान के विधायकी रद्द होने के साथ साथ उनको वोट देने का भी अधिकार अब छीन लिया गया है, तो उस पर आप सर क्या कहना चाहेंगे? जो आजम युग था वो खत्म होने वाला है?
वो तो लगता है कि पूर्ण रूपेण ख़त्म हो चुका है।
जी
और सबसे बड़ी बात है कि जब पढ़े लिखे लोग ऐसी गलती करते हैं तो और थोड़ा सा जनता में भी संदेश गलत जाता है। अगर उन्होंने, आपने सुना होगा कि उन्होंने सर्टिफिकेट में जन्मतिथि बदलवा के ये किया और उसके बाद उनकी सदस्यता गई, फिर पुनः जो है चुनाव जीत के आए, पुनः क्या कर दिए कि उस पर फिर जो है उनकी सदस्यता गई।
जी बिल्कुल। जी जी जी
तो इन लोगों की सदस्यता जो जा रही है ये कोर्ट के माध्यम से जा रही है।
जी
तो अगर इनको 2 साल की शायद सज़ा का प्रावधान दिए हैं तो 2 साल की सज़ा में अगर जो है सदस्यता चली गई है तो वोट देने का अधिकार अब कानून ही बताएगा, या जो लोग इस तरह का हो उसको भी क्लेरिफाई करें कि क्या 2 साल की सज़ा पे वो आगे वोट देने के अधिकारी हैं कि नहीं हैं।
जी बिल्कुल। जी
और जहाँ तक कानून कहता है कि जो लोग, कभी कभी हमने देखा कि लोग जेल में रहते हैं और चुनाव लड़ते हैं, चुनाव जीत जाते हैं तो फिर वो आके शपथ ग्रहण करते हैं।
जी
तमाम लोग ऐसे हैं कि जेल के अंदर से भी चुनाव जीते हैं और उनके ऊपर भी मुकदमे थे, लेकिन उसका फैसला नहीं आया था और कुछ लोगों का फैसला आया फिर 2 साल, शायद 3 साल पे है, लेकिन 2 साल का सरकार ने अगर सख्ती बरता है तो ठीक है। सर, सारे लोगों के जितने भी माननीय लोग हैं, जितने लोगों के ऊपर इस तरह का केस चलाए जा रहे हैं या केस हैं, उस पर जो है त्वरित न्याय करके और त्वरित जो है फैसला करके और उस पर इस तरह की जो है कानून व्यवस्था अगर लगती है तो आने वाले भविष्य के लिए बहुत अच्छा होगा कि जो लोग जो है अपराधीकरण से या धन बल बाहुबल से आ रहे हैं, ठेकेदार पट्टेदार कोटेदार आ रहे हैं, विधायक बनकर, तो ये परंपरा खत्म। सामाजिक सेवा से आना चाहिए, जिनको जमीनी हकीकत का पता हो। तमाम लोग ऐसे हैं कि जनता को रौंदते हुए आते हैं और माननीय बन जाते हैं, और उसके बाद फिर यहाँ से जो है जो पद मिल जाता है उसके द्वारा फिर रौंदना चालू कर देते हैं। तो जनता तो एकदम धराशायी हो चुकी है। जनता को सोचने समझने का मौका ही नहीं मिल पाता कि जिसको हम चुनते हैं वो अपने विकास के लिए चुनते हैं, क्षेत्र के विकास के लिए चुनते हैं, वो विकास के बजाय सारा विकास निधि हजम कर जा रहा है और ये बीसों साल से चल रहा है, इस पर कोई रोक टोक तो लगा ही नहीं पा रहा। माननीय मुख्यमंत्री जी से आग्रह करूंगा आपके चैनल के माध्यम से मैडम कि ये अगर 2 साल की सज़ा पे वोट देने का अधिकार छिन जा रहा तो तमाम ऐसे विधायक और एमपीज हैं जिनके ऊपर मुकदमा है, उस पर त्वरित जो है फैसला आना चाहिए। फास्ट ट्रैक अदालत तो चली रही है और तेज़ी से उस पर सुनवाई करा के इन लोगों को सज़ा दिला के इन लोगों को भी वही दंड दिया जाए जो आजम खान साहब के पास जा रहा है। यानी बाप यानी पिता और पुत्र दोनों पर इस तरह की कार्रवाई हुई है, तो कहीं न कहीं तो गलत थे ही। अगर ये लोग उस तरह के न होते तो ऐसा होता नहीं। अगर कानून कर रहा है, ये तो कानून कर रहा है ना, लोग सरकार की तरफ इशारा कर रहे हैं, लेकिन सरकार के बजाय कानून कर रहा, तो कानून के जानकार लोग ऐसी गलती तो नहीं करेंगे।
जी बिल्कुल बिल्कुल। देखिए सर, कुछ लोगों का कहना है कि योगी जी अपना जो तानाशाही कर रहे हैं उन पे, वहीं दूसरी तरफ सपा नेता अखिलेश यादव भी इस पे कुछ अभी बयान नहीं दिए हैं। तो आपको क्या लग रहा है कि योगी जी तानाशाही कर रहे हैं, वो जानबूझ के उनको ये सब कर रहे हैं उनके साथ?
आपने एक चीज़ और सुना होगा कि जुल्मी कब तक जुल्म करेगा, सत्ता के हथियारों से जर्रा जर्रा गूंज रहा है परिवर्तन के नारों से। योगी जी भी, जब अखिलेश जी मुख्यमंत्री थे तो योगी जी भी एमपीए थे, उससे पहले भी एमपी रहे, तो योगी जी भी ने तो देखा है समाज में किस तरह से रहा जाता है, किस तरह से। तो ऐसा तानाशाही रवैया तो किसी को अपनाना नहीं, ये लोकतंत्र है, प्रजातंत्र है, यहाँ तानाशाही तो अपनाना नहीं चाहिए। अगर कोई गलती से अपनाता है तो काफ़ी दिन तक जनता उसको जो है भला बुरा कहती रहती है, अच्छे थे खराब थे, उसी पर चर्चा होने लगती है। बहरहाल योगी जी के ऐसा तो नहीं होना चाहिए। आपको क्या लगता है कि योगी जी तानाशाही चला रहे हैं, या समाज क्या कह रहा है, या जनता क्या कर रही? तानाशाही तो नहीं चलाना चाहिए, चूंकि आप जनता के द्वारा चुने हुए जनप्रतिनिधि हैं। हिटलर भी यहाँ तानाशाही चलाया था, हिटलर की चली, हिटलर भी गए, एक न एक दिन सबको जाना है, इसलिए जो है तानाशाही नहीं चलाना चाहिए। वो भी जो प्रदेश का मुख्यमंत्री हो उससे तो बहुत ही विचार करके निर्णय करना चाहिए, बहुत ही सौम्य तरीके से, बहुत ही सजगता से, सहजता से जनता के प्रति उदार होना चाहिए, जनता की समस्याओं को सुनना चाहिए, जनता की समस्याओं का निराकरण करना चाहिए, शिक्षा चिकित्सा इस सब पे ध्यान देना चाहिए, बेरोजगारी पर ध्यान देना चाहिए।
तो सर आपको क्या लग रहा है आजम का जो युग है अब वो सर खत्म होने वाला है सर?
आजम का युग तो बहुत चला, 40 साल तक ये लोग सत्ता में रहे और स्वयं में रहे, पत्नी को भी लाए, पुत्र को भी लाए। ये वंशवाद कब तक चलेगा? वंशवाद समाप्त होना चाहिए।
एक युग की बात नहीं, तमाम नेताओं के हैं, उनका भी होना चाहिए। केवल आजम खां जी की बात नहीं है, तमाम नेता हैं। आप बताइए, बीजेपी नैतिक पार्टी है, वो कहती है कि हम नैतिकता के बल पे आए हैं, तो नैतिकता के बल पे आप आए हैं तो उस पर भी गौर करिए। दूसरे पे अगर आप लगाते हैं कि वो परिवारवादी पार्टी है, वंशवादी पार्टी है, तो उनके यहाँ जो लोग हैं तो उनको आप जो है क्यों नहीं वो करते हैं कि ऐसा न हो। और अपने दल में भी देखना चाहिए कि हम अगर किसी नेता, कोई नेता तो उसके पुत्र को, उसके बहनोई को, उसके भाई को, उसकी बहन को तत्काल नहीं लाना चाहिए जब तक वो जिंदा हैं, जब तक वो चुनाव लड़ रहे हैं। तो उसके बाद उस कार्यकर्ता जो 30 साल से 35 साल से उसी पार्टी में काम कर रहा है उसे टिकट नहीं मिलेगा। परिवारवाद तो हर जगह पनप रहा है, इससे जो है लोकतंत्र को खतरा है। आगे आगे यही राजतंत्र में बदल जाएगा। छोटे छोटे राजतंत्र, जैसे जमींदारी थी पहले, वही जमींदार का बेटा जमींदार होता था, वही एमएलए का बेटा एमएलए होगा, और एमपी का बेटा एमपी होगा, मुख्यमंत्री का बेटा मुख्यमंत्री होगा। ये परंपरा गलत पड़ रही है ना समाज में। ये जो और जनसेवक हैं और लोग जो सेवा कर रहे हैं 2500-3000 साल से, उनको भी अवसर देना चाहिए। ये जो वंशवाद है उसको ख़त्म करना चाहिए। और जो एक बार मुख्यमंत्री बन गया, दो बार, उसके कार्यशैली को आप देख लिए, तिबारा कतई मत बनाइए, तिबारा तो कतई मत बनाइए उसको। जो है दूसरा मुख्यमंत्री आए, चूंकि 10 साल का समय कम नहीं होता, चाहे जो मुख्यमंत्री हो, चाहे जिस प्रदेश का हो, उसके कार्यशैली को देखते हुए उसको बदल देना चाहिए। जैसे अमेरिका में शायद है राष्ट्रपति का चुनाव जो है 1 से 2 बार लड़ सकते हैं, उसके बाद नहीं। और यहाँ क्या है, यहाँ मरते दम तक बने रहते हैं। तो ये परंपरा खत्म होनी चाहिए। ये जनता के हित में नहीं है, बल्कि ये जो है राजतंत्र की तरफ इशारा कर रहे हैं, लोकतंत्र की हत्या करना जैसा प्रतीत हो रहा है। तो मैं माननीय मुख्यमंत्री जी से और देश के प्रधानमंत्री जी से अनुरोध करूंगा कि ये जितने लोग हैं परिवारवाद बढ़ा रहे हैं, या परिवारवाद आपके स्वयं में पार्टी में हो या अन्य पार्टी में, उस पर जो है रोक लगनी चाहिए। एक संवैधानिक कानून बनावें कि जिस परिवार से एक बार एमएलए हो गया 5 साल या 10 साल, तो दूसरे को कम से कम 20-25 साल बाद भी बनाया जाए, न कि लगातार बनाया जाए। ये गलत परंपरा पड़ रही है। इस तरह से लोकतंत्र की हत्या हो जाएगी। लोकतंत्र की बचाने के लिए इस पर भी गौर करना चाहिए।
यहाँ पे जो तमाम नेता हैं अपनी अपनी प्रतिक्रिया आजम खान और उनके बेटे अब्दुल्ला आजम खान को लेकर दे रहे हैं। उनका कहना है कि कहीं ना कहीं जो वो अपनी सत्ता के जो दुरुपयोग कर रहे थे उसका उन्हें ये मिला है और साफ तौर पे सही भी है कि जो भी उत्तर प्रदेश में इस तरह के जो अब अपराध फैलाएगा, चाहे झूठे अपने प्रमाण पत्र जो जन्म प्रमाण पत्र दिए हैं, वो कहीं ना कहीं ये सही साबित हो रहा है और उनकी जो सदस्यता रद्द की गई है और वोट देने के जो अधिकार छीना गया है वो कहीं ना कहीं सही है, क्योंकि ये जो उन्होंने दुरुपयोग किया है अपनी सत्ता का, तो उसको लेकर जो ये फैसला कोर्ट ने सुनाया है वो बहुत सही है। और दूसरी तरफ जो अखिलेश यादव इस पे अभी कुछ बयान नहीं दिए हैं, तो उनका यही मानना है कहीं ना कहीं वो भी इस चीज़ को सही मान रहे हैं, इसलिए उस पर अभी कोई बयान नहीं दे रहे हैं। कैमरामैन सुधीर के साथ सुहानी सिंह, prime TV lucknow.
कुछ भाव पुष्प।